हलो फ्रिंट्स स्वागत है आपका हमारे चैनल इंवेस्मेंट की बजार पर क्नॉक्स IPO का दोस्तो आज अलोट्मेंट आउट होता हुगा देखने को मिलेगा के फिन टेकलोजीस की वेबसेट पर अलोट्मेंट आउट होगा कितनी बज़े आपको अलोट्मेंट चेक करना है क्या रीटेल के चांसेज बन रहे हैं क्या आज का छे तरिक का ग्री मार्केट अपडेट है सब पर बात करेंगे इस वीडियो में तो बिना किस दिरी के वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले बता दू 130 क्रोड का इशु था यहां पर 50% हिस्सा रीटेलर के लिए दिया गया था तो रीटेल स्पेसेफिक की आईपयो राता हुआ देखने को मिला लेकिन रीटेलर ही दोस्तों सिर्फ 50 गुना बरते हुए देखने को मिले तो यह डेफिनेटली दोस्तों आ अचास निवेशकों में से किसी एक निवेशक का लॉट्मन यहां पर लगता हुआ देखने को मिलेगा अल्मुस्ट 8% अप्लिकेशन यहां पर अपने को रिजेक्ट होती ही देखने को मिलेगे जिन लोगों ने UPI मैंडेट लगा दिया और ऐसे भी लोगों ने UPI मैंडेट लगा दिया लेकिन फिर UPI आपका सकते मैंडेट ही एक्सेट निहीं किया इसलिए कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो 50 इस तु 1 का रेशियो यहां पर रहता हुआ देखने को मिलेगा अंडरीवाथ ग्रे मार्केट प्रीमियम की तो 30% के आसपास का प्रीमियम यहां पर चेक करें सिंपल सा प्रोस एं गॉगल पर जाकर सर्च करना है जैसे अफ एन टाक आन्ट इस जयसे अब सर्च करेंगे पहले लिंक आएगी उस पर क्लिक करें अल्हाई प्र आई प्र बडॉं के से बाद लिंक आन्पर यहां पर ग्लिंट ट मिले अर्ड एन पन नंबर और경 डाल के submit पर click कर देना है फिर एक window open होगी वहाँ पर जाकर आप मालूम पर जाएगा कि आपको allotment लगा है कि नहीं लगा है यही one of the trusted and verified method for allotment status और इसके अलावा I think so अगर आप BAC website पर check करेंगे तो वहाँ पर आपको definitely no record found आता हुआ देखने को मिलेगा and इसके अलावा दोस्तों आप अपने debit के और credit के SMS जरू चेक करते हैं कि दोस्तों कही बार क्या है पहले debit का SMS आता है फिर allotment आता है तो debit SMS चेक करते हीएगा अपने UPI mandate जाकर चेक करेएगा अगर UPI mandate रवोक्ड हो गया तो allotment नहीं लगा है लेकिन अगर UPI mandate successful funds debited वहाँ पर show कर रहा है तो allotment लग चुका है तो इन तरीकों के तुरू आप अपना allotment easily चेक कर सकते हैं and अगर आपके और भी के query है तो जरू आप comment करके बता सकते हैं thank you friends for watching this video